यहाँ पे हमारे पास थर्ड क्वेश्चन है Exercise 6.1 का। क्वेश्चन मैं आपको समझाता हूँ। गिवन है क्वेश्चन में कि ये एंगल और ये एंगल आपस में इक्वल हैं और हमें प्रूव करना है कि ये एंगल और ये एंगल आपस में इक्वल हैं। तो क्वेश्चन समझ आ गया। अब देखने से तो लग रहा है कि अरे बिल्कुल ये तो सामने ही है, लेकिन हमें एक प्रॉपर तरीका होता है प्रूव करने का। तो कैसे करें, देखो सबसे पहले तो यहाँ पर हम लिखते हैं कि क्या गिवन है। गिवन है angle P Q R equals to angle P R Q, यानी ये और ये आपस में इक्वल हैं, इनको ऐसे बना देते हैं। अच्छा, अभी ये हमें प्रूफ करना है तो ये प्रूफ हम कर देंगे। तो कैसे प्रूफ करेंगे, तो देखो ये तो हमें पता है ना कि ये 180 डिग्री है और ये भी 180 डिग्री है। क्यों? क्योंकि एक स्ट्रेट लाइन है ये। तो ये दोनों 180 180 हैं, तो हम ये लिख सकते हैं कि एंगल दिस प्लस दिस, यानी angle P Q S, P Q S ये वाला एंगल है, इधर वाला, प्लस एंगल पी क्यू आर यानी ये वाला एंगल, तो दोनों को मिलाकर क्या बनता है, दोनों को मिलाकर बनता है 180 डिग्री। ऐसे ही हम यहाँ देखेंगे, ये एंगल मतलब ये एंगल, इसका नाम क्या है, एंगल, आ, देखो इसको हम टी आर पी भी लिख सकते हैं, लेकिन क्वेश्चन में पी आर टी लिखा है तो हम भी पी आर टी ही लिखेंगे, बाकी बात एक ही है। तो एंगल पी आर टी यानी ये angle plus angle P R Q यानी ये वाला एंगल, ये भी 180 है, है ना। रीज़न हम यहाँ पे लिख सकते हैं कि ये 180 क्यों है, क्योंकि लीनियर पेयर है। पूरा नाम इसका है लीनियर पेयर ऑफ angles, लेकिन आप लीनियर पेयर भी लिखें तो भी पर्याप्त है। लीनियर पेयर मैं काफ़ी बारी आपको समझा चुका हूँ पहले भी, फिर बता देता हूँ कि यह एक लाइन, लाइन से ही बना है लीनियर। तो एक लाइन पे जब हम दो एंगल इस तरह से बना देते हैं तो इन दो angles को हम लीनियर पेयर कहते हैं और इनको प्लस करके 180 होता है, क्योंकि जो स्ट्रेट लाइन होती है ये 180 डिग्री की होती है। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, इनको इक्वेट कर देंगे। तो लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड को इक्वल करेंगे हम, तो P Q S plus angle P Q R equals to angle P R T plus angle P R Q. समझे भाई, दोनों के राइट में है 180, तो दोनों की लेफ्ट हैंड साइड इक्वल होगी। तो मैंने इसको यहाँ पे ये लिखा है और इस वाले को मैंने यहाँ पे ये लिखा है, ठीक है ना।
और अब एक चीज़ यहाँ पर देखो, पी क्यू आर यानी ये एंड पी आर क्यू यानी ये, ये इक्वल है, तो इक्वल है तो कट जाएगा ये एक दूसरे से, आई I mean mean, एक लेफ्ट में है एक राइट में, तो कट जाएगा। तो हम यहाँ पर इनको ऐसे काट देंगे, ठीक है, आप ऐसे काट सकते हैं इन्हें। क्यों, आप लिखना चाहो तो लिख सकते हो कि since angle P Q R equals to angle P R Q, ये क्वेश्चन में गिवन है, तो बचा क्या, तो therefore angle P Q S equals to angle P R T, hence proved. ये प्रॉपर तरीका इसको करने का। और अगर मैं डायरेक्टली आपको वैसे ही बताऊं तो बड़ा आसान है भाई, पूरा 180 है, है ना, पूरा 180 है। अब ये इक्वल है, मान लो कि ये है 60 60 डिग्री, तो ये भी 180 माइनस सिक्सटी होगा यानी 120, और ये भी वन वन एटी माइनस सिक्सटी होगा यानी 120, तो ये इक्वल हो गए ना। तो यही है, लेकिन हमको जब प्रूव करना होता है तो प्रॉपर वे होता है प्रूव करने का, और ये इस तरह से प्रूव हो चुका है, ठीक है। बाकी क्वेश्चंस के सॉल्यूशंस के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट चेक करें।